मैं स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं EQUIPPP SHARE के बारे। इसका पूरा नाम है equip EQUIPPP social impact technologies limited. हम लोग थ्री आवर के चार्ट से लेकर मंथली चार्ट तक एनालाइज करके जानेंगे इसका टारगेट और स्टॉप लॉस। और मैं इस टाइप की वीडियो आपके लिए बनाते रहता हूँ। आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग थ्री आवर का चार्ट पहले सेट करते हैं, थोड़ी सी बातें करते हैं बावन वीक के हाई और लो के बारे। तो बावन वीक की हाई की बात करें तो एक सौ इक्यासी रुपये का इसने हाई बनाया है। बावन वीक की लो की बात करें तो पैंतीस पैसा का इसने लो बनाया है। एक मंथ रिटर्न की बात करें तो thirty three point zero eight percent का पॉजिटिव रिटर्न है। वन ईयर रिटर्न की बात करें तो eighteen thousand five hundred eight point three three percent का पॉजिटिव रिटर्न है। बहुत बड़ा रिटर्न है फ्रेंड, आप लोग सपने में भी शायद नहीं सोच सकते उतना है। तो चलिए अब हम लोग टारगेट्स की ओर बढ़ते हैं। थ्री आवर के चार्ट पे जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा एक सौ पंद्रह रुपये का। सेकंड जो टारगेट रहेगा वो होगा एक सौ चौबीस का और थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा एक सौ तैंतीस का। अब हम लोग बात करेंगे इसका स्टॉप लॉस की, तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस एक सौ सात का होगा, सेकंड स्टॉप लॉस नाइन्टी एट रुपये का होगा और थर्ड स्टॉप लॉस नाइन्टी रुपये का होगा। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे डे कैंडल पे। डे कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा एक सौ उनतीस रुपये का, सेकंड जो होगा वो होगा एक सौ सैंतालीस रुपये का और थर्ड जो होगा वो होगा एक सौ छियासठ रुपये का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस हो, जा, हो जाएगा एक सौ नौ रुपये का। सेकंड स्टॉप लॉस जो होगा वो होगा बिरानवे रुपये का और थर्ड स्टॉप लॉस जो होगा वो होगा इकहत्तर रुपये का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे वीकली कैंडल पे। वीकली कैंडल पे जो इसका फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा एक सौ उनतीस रुपये का, सेकंड जो होगा वो होगा एक सौ बयालीस रुपये का और थर्ड जो होगा वो होगा एक सौ सत्तर रुपये का। अब हम लोग बात करेंगे इसका स्टॉप लॉस की, तो एक सौ सात रुपये का इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा, इसका सेकेंड स्टॉप लॉस 92 का होगा और इसका थर्ड स्टॉप लॉस सेवेंटी रुपये का होगा। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे मंथली कैंडल पे। मंथली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो एक सौ तीस रुपये का होगा, सेकंड जो होगा वो एक सौ पचास रुपये का होगा और थर्ड जो होगा वो एक सौ पचहत्तर रुपये का होगा। अब हम लोग जानेंगे इसके स्टॉप लॉस को। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस जो होगा वो अंठानवे रुपये का होगा, सेकंड जो स्टॉप लॉस होगा वो सतासी रुपये का होगा और थर्ड जो स्टॉप लॉस होगा वो सिक्सटी फाइव मतलब पैंसठ रुपये का होगा। ठीक है फ्रेंड, तो आशा करता हूँ फ्रेंड आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।